Hey welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में जानेंगे आपको मोबाइल फ़ोन से marriage biodata कैसे क्रिएट करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाके marriage biodata मेकर इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको ऐप का इंटरफेस कुछ इस तरह का दिखाई देगा। यहाँ पे आप देखेंगे biodata मेकर, क्रिएट biodata के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। सबसे पहले आपको इसमें लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। ऊपर आप देखेंगे यहाँ पे आपको बहुत सारी लैंग्वेज आ रही हैं, इंग्लिश, हिंदी, बंगाली, गुजराती, कन्नड़, मराठी। ओके, तो मैं यहाँ पे इंग्लिश ही रहने देता हूँ अभी। यहाँ पे पेंसिल के आइकन पे क्लिक करके आपको प्रोफाइल पिक्चर ऐड करनी है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको गैलरी से यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर ऐड करनी है। उसके बाद नीचे आप यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स, यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल्स फिल करनी है, जैसे name, caste, date of birth, blood group, height, weight, education, occupation and income. अगर आपको कोई फील्ड इसमें डिलीट करना है, जैसे ब्लड ग्रुप आपको नहीं ऐड करना है इसमें, तो जो उसके साइड में डिलीट का आइकन है उस पर क्लिक करेंगे। Are you sure you want to delete blood group field? Yes, तो ये डिलीट हो जाएगा। ओके, उसके बाद नीचे आपको फैमिली बैकग्राउंड डिटेल फिल करनी है, जैसे father father name, occupation, mother name, brother, sister, ये सब आपको फिल करना है। नीचे अदर में आप देखेंगे प्रॉपर्टी, अगर आपको डालना है तो डाल सकते हैं, अदरवाइज इसको डिलीट कर सकते हैं। Are you sure you want to delete property field? Yes. उसका एड्रेस, ईमेल, कॉन्टैक्ट। ओके, इतना सब फिल करने के बाद आपको नीचे अगर एडिट करना चाहते हैं यहाँ से एडिट कर सकते हैं आप, अदरवाइज़ आपने सेव पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको टेम्पलेट मिल जाएंगे, template one, template two, template three. तो आपको इसमें से जो भी टेम्पलेट पसंद आ रहा है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। बहुत सारे टेम्पलेट आपको मिल जाएंगे। ओके, तो इसमें से मैं कोई भी एक टेम्पलेट सेलेक्ट कर लेता हूँ, मैं यही सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। तो इसमें आप देखेंगे जो भी बायोडाटा हमने फिल किया था, मैंने इसमें कुछ फिल नहीं किया वैसे, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इमेज भी नहीं लगाई है, आप इमेज लगा सकते हैं। नेम आपका यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद आपकी इस पर जो भी डिटेल है, आपने date of birth, height, weight, education जो भी आपने फिल किया है वो सब इस तरह का इसमें दिखाई देगा। और यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन मिलेंगे, जैसे आपको इमेज लगाना ही नहीं है इसमें, तो नीचे शेप का आपको ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो no image, circle shape, square shape, round square shape, जो आपको चाहिए वो सिलेक्ट कर लें। तो यहाँ पे अभी स्क्वायर शेप सेलेक्ट कर लेता हूँ तो स्क्वायर में आ जाएगा। ओके, टेक्स्ट अगर आपको चेंज करना है यहाँ पे टेक्स्ट कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लाइट ब्लू रख लेता हूँ, तो लाइट ब्लू में हो जाएगा। उसके बाद फॉन्ट, फॉन्ट भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ओके, इस तरह से। एंड यहाँ पे साइज आपको कौन से साइज़ में चाहिए, आपको यहाँ से साइज़ सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं ये साइज़ सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देखेंगे आपका जो marriage biodata है कुछ इस तरह का आपको दिखाई देगा। उसके बाद नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, डाउनलोड एंड शेयर। आपको शेयर करना है तो आप यहाँ से शेयर कर सकते हैं डायरेक्ट किसी भी प्लेटफॉर्म में। अगर डाउनलोड करना है तो डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद आपको download as a image, download as a PDF, आपको एक pdf में चाहिए या इमेज में चाहिए वो आपने सेलेक्ट कर लेना है। तो मुझे इमेज में चाहिए, मैं इमेज में डाउनलोड कर लूँगा इसको। ओके, और अगर आप शेयर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप Share as a image, share as PDF. तो आपको कैसे शेयर करना है पूछ रहा है, मैं इमेज सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पे आप देखेंगे आपको कहाँ शेयर करना है, यूट्यूब, व्हाट्सअप, फेसबुक, जहाँ भी आपको करना है यहाँ से आप शेयर कर सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं। ओके, तो इसी तरह से आसानी से आप marriage biodata क्रिएट कर सकते हैं मोबाइल फ़ोन से। मैंने इसमें डिटेल फिल नहीं की है, आप अपनी डिटेल आराम से इसमें फिल कर लेना है एंड टेक्स्ट कलर ये सब आप इसमें चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें and thanks for watching. See you in next video.